नमस्कार, ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ दो प्याज़ा पुलाव। दो बार प्याज डालने के बाद यह पुलाव बनाया जाता है। दो प्याज़ा का मतलब ये है, खाने में ये बहुत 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 ही मज़ेदार लगता है। मतलब अगर आपने ये एक बार पुलाव बना लिया, आप हमेशा यही कहेंगे कि यार मैंने इसे पहले क्यों नहीं बनाया था, ये इतना स्वादिष्ट लगता है। उसके लिए मैंने गैस को ऑन कर लिया है। एक इस तरह से बड़ा सा बर्तन रख दिया या फिर कढ़ाई बोल दीजिए आप इसे। इसके अंदर मैं डाल रही हूँ दो चम्मच, दो बड़े चम्मच तेल। जैसे ही गर्म हो जाए आधी चम्मच जीरा डाल दे, तीन प्याज बारीक कटे हुए और दो से तीन हरी मिर्ची कटी हुई। प्याज को हमें लाल होने तक भूनना है। अब ध्यान रखना, जैसे कि मैंने आपको कहा, प्याज को लाल होने तक भूनना है, ना कि उसे जलाना है। लाल होने तक भूनेंगे, जितना अच्छे से प्याज को भूनेंगे ना उतना ही प्यारा कलर आएगा आपके पुलाव का। देखिए बस इस तरह से हो जाए ना, तीन से चार मिनट लगेंगे इस तरह से प्याज भूनने में इतनी क्वांटिटी का। बस इस तरह से हो जाए तो इसके अंदर आपको डाल देना है टमाटर। यहाँ पर मैंने दो से तीन टमाटर को काट कर मिक्सर में डालकर पीस लिया था, तो पीसे हुए टमाटर डाल दे, इसे दो मिनट तक भून ले। उसके बाद मैंने दो कप चावल ले लिए थे, अच्छे से वॉश कर लिया था तीन से चार पानी से, तो ये दो कप चावल डाल दे और एक कप इसके अंदर ताज़े हरे मटर डाल दे। और है तो डालें, वरना आप नहीं भी डाल सकते हैं, या फिर फ्रोज़न मटर भी डाल सकते हैं। दोनों को अच्छे से मिक्स करने के बाद आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक डाल दीजिए। इसी के साथ आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर। फिर भी नमक और मसाले आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। अच्छे से मिला लेना है। अब यहाँ पर देखिए मैंने दो कप चावल का इस्तेमाल किया, तो इसके अंदर हम डालेंगे तीन कप पानी। चावल मैंने छोटे इस्तेमाल किए, आप जो भी चावल इस्तेमाल करते हैं वो आप ले सकते हैं। उसके बाद मैंने दो प्याज को देखिए मोटे टुकड़ों में काटा था, मतलब एक प्याज के मैंने सिर्फ चार टुकड़े किए थे। ऐसे मैंने दो से तीन प्याज ले लिए थे और इसे मैंने इसके ऊपर ही डाल दिया, अच्छे से मिक्स कर लिया। अब इसे हमें खुला ही पकाना है, इसका पानी सूख जाए तब तक। तकरीबन चार से पाँच मिनट लगेंगे, पर बीच-बीच में मिक्स भी करते रहना। बस हल्का सा पानी रह जाए तो इसे ढककर धीमी आंच पर और पाँच से छः मिनट के लिए पकाना, पर बिल्कुल लो फ्लेम पर, बिल्कुल यानी कि धीमी आंच पर। यहाँ पर लगभग पाँच से छः मिनट हो गए हैं और ये दो pyaza pulao बनकर तैयार है। मैं जब भी ये पुलाव बनाती हूँ ना तो मैं ये खिचिया और इस तरह की जो कचरियाँ आती है ना वो तलती हूँ, यानी कि फ्राई करती हूँ। तो इसके लिए सिर्फ आपको बस तेल गरम कर लेना है और उसके अंदर आपको डाल देना है ये चावल के आटे के जो हम खिचिया बनाते हैं ना, बस ये खिचिया डाल दे। ये तेल में डा-, डालते ही ये फूल जाते हैं और ये सभी के घर पे होते ही है। इसके साथ ट्राई कीजिए, बहुत ही अच्छे लगते हैं। और ये जो जलेबी वाली कचरियाँ आती हैं ना, ये भी काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार लगती है खाने में। तो बस इसे भी अच्छे से आपको फ्राई कर लेना है। देख सकते हैं ये भी काफ़ी साइज़ में डबल हो जाती है। दोनों ही काफ़ी बढ़िया लगते हैं। आप चाहें तो आलू के चिप्स भी खा सकते हैं ये पुलाव के साथ, या दही के साथ, या अचार के साथ दीजिए। बहुत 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 ही टेस्टी लगता है ये दो pyaza pulao. तो घर पर ट्राई करना और मुझे कमेंट्स में बताना कैसी लगी रेसिपी। अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you.